हेलो गाइज, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो आप सबको पता है कि लास्ट डेट जो है स्कॉलरशिप की निकल चुकी है और अब जो है हर एक चीज़ जो बात है, क्या गलतियां हुई हैं, किस गलतियों को अभी सुधारा जा सकता है। आप मेरे व्यूअर्स हो इसलिए मैं आपको बता देता हूँ हर एक चीज़ की कहाँ पर गलतियाँ होती है बच्चों की और कहाँ पर उन लोगों की स्कॉलरशिप रुक जाती है। तो सबसे पहले तो ये चीज़ जान लीजिए कि इन बच्चों की तो बिल्कुल भी स्कॉलरशिप इस बार नहीं आएगी। इस बार तो हंड्रेड परसेंट इनकी स्कॉलरशिप नहीं है। अगर आपने भी ये गलती की है तो अभी समय है, उसको सही करा लीजिए एक दो दिन में, ठीक है। चलिए दूसरी चीज़ अगर मैं बात करूं, क्या स्कॉलरशिप की डेट की क्या अपडेट है, क्या फिर से बढ़ेगी, क्या चीज़ें हैं, बात करते हैं सब पर। लेकिन देखो सबसे पहले आप चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, क्योंकि इस चैनल पर आपको आपने जो जो गलतियां की हैं उसको सुधारा कैसे जा सकता है, स्कॉलरशिप से ही नहीं हर एक चीज़ एजुकेशन से संबंधित जो भी न्यूज़ होती है आपको इस वीडियो पे मिल जाती है। सबसे पहले मैं बात करता हूं कि किनको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। मैंने अपने वीडियो में चार पाँच बार मैंने वीडियो जो बनाई है उसमें ये बार बार कही है हमने कि आपका जो आधार कार्ड है ये आपके बैंक अकाउंट से बिल्कुल ही लिंक होना चाहिए, या हम ऐसी बात कहें कि जो हमारे बैंक अकाउंट है उसका केवाईसी ज़रूर होना चाहिए। केवाईसी यानी कि मतलब होता है, कुछ बच्चों को केवाईसी नहीं पता होगा, तो केवाईसी का मतलब होता है कि आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड या जो भी डॉक्यूमेंट्स वहां पर लग रहा है, बैंक में जाइए, बात करिए कि मुझे केवाईसी करानी है, मुझे क्या करना होगा, वो तुरंत ही आपको बता देंगे। वो वो डॉक्यूमेंट की आप फोटोकॉपी वहां पर जमा कर दीजिएगा। बिना केवाईसी के आपका आपकी हंड्रेड परसेंट नहीं आएगी स्कॉलरशिप। ये यहाँ पर बहुत ही समाज कल्याण विभाग ने बिल्कुल क्लियर ही लिख दिया है इस चीज़ को। दूसरी बात मैं बात करूं, केवाईसी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आपके पास वो जाओगे वहां पर पूछोगे के केवाईसी में क्या चाहिए, वो डॉक्यूमेंट बता देंगे, एक फोटो लगेगा, एक आधार कार्ड आपका लग सकता है और पैन कार्ड वहां पर आप लगा दीजिए। हो सकता है पैन कार्ड कहीं कहीं पर मैंडेटरी नहीं करते हैं, तो कहीं पर बैंक में करते हैं, कहीं पर नहीं करते हैं, तो आप अपने बैंक में जाकर अपने ब्रांच में आप पता कर लीजिए। दूसरी बात है स्कॉलरशिप की डेट को लेकर क्या चीज़ें हैं, तो आपको पता है दस तारीख को जो है डेट बढ़, जो है डेट खत्म हो चुकी है। और हम लोग अगर हम लोग यहाँ पर बात करें तो दूसरी चीज़ जो है कि यहाँ पर दस के बाद में आज चौदह तारीख हो गई है, लेकिन अभी तक डेट बढ़ने की कोई ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई है। हालांकि मैंने कहा था कि सत्तर से अस्सी परसेंट चांसेस है बढ़ने की और तीस परसेंट चांसेस नहीं भी बढ़ने की, लेकिन आज चार दिन हो गया है, अभी तक कोई भी जो है डेट पर कोई अपडेट नहीं आई है। उम्मीद यही है कि बढ़ सकती है, क्योंकि पिछली बार भी पाँच से छः दिन लगे थे, एक हफ्ता लगा था दोबारा डेट बढ़ने में। समझ में आई बात? तो ये सारी चीज़ें हैं। कहने का मतलब ये है कि अभी जो है समय है, समय आपके पास इसलिए है कि आप अभी भी आधार कार्ड जो है जाकर अपडेट करा सकते हो। बाकी जिनकी भी छोटी मोटी गलती हो गई है आपके स्कॉलरशिप को भरने में, उनको टेंशन नहीं लेना है। अभी जो है एक फरवरी से आपका जो संशोधन जो होना होगा वो आप फिर से करेक्शन फॉर्म भर पाओगे, ठीक है, यानी करेक्शन होगा आपके फॉर्म में, हर एक चीज़ होगा एक फरवरी से। तो जिन लोगों ने भर लिया उनको घबराना नहीं है, अभी टाइम मिल जाएगा। बाकी ये आधार कार्ड वाला काम आज ही करवा लो आप लोग, आज तो हो नहीं सकता, कल जब भी बैंक आपका ओपन हो, ब्रांच ओपन हो, आप जाकर वहाँ पर ये काम करवा लीजिए।
आप अपने लोगों, इसलिए आपको मैं बता देता हूँ, फिर लास्ट में कहोगे बगल वाले का आ गया, मेरे स्कूल वालों का आ गया, उसका सबसे बड़ा रीजन ये होता है कि आपके बैंक अकाउंट प्रॉपर उसमें पड़ा नहीं है या जो बैंक अकाउंट आपने लगाया है वो चालू नहीं है। तो आप उसको पहले चालू करवा दीजिए, कुछ ट्रांजैक्शन कर लीजिए, कुछ जमा कर दीजिए, कुछ निकाल लीजिए, ताकि चालू खाते में आपका रहे आपका कि हाँ बैंक इनका चल रहा है। और केवाईसी तो मस्ट है, इसको तुरंत करवा लीजिए। बाकी जैसी भी अपडेट होगी, डेट जैसे ही बढ़ेगी, मैं आपको तुरंत वीडियो लेकर आऊँगा, आपको मैं बता दूंगा कि क्या है, डेट बढ़ रही है नहीं बढ़ रही है, जो भी होगी, मुझे कोई भी न्यूज़ मिलती है तो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए मिलते हैं हम लोग अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही मुझे कोई न्यूज़ मिलेगी मैं आप तक तुरंत आ जाऊँगा। तो धन्यवाद।